Home screen locked problem कैसे ठीक करें। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको batane wala hu, अगर दोस्तों आप भी किसी भी एप्लीकेशन को इस तरीके से मूव करते हैं तो यहाँ पे इस तरीके का आपको जो है पॉपअप लिख के आ जाता है। यहाँ पर लिखा जाता है home screen locked, इस तरीके से आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम है और आप किसी भी एप्लीकेशन को मूव नहीं कर पा रहे हैं तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो home screen locked problem को ठीक करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। एंड मैं आपको जो है सबसे आसान तरीका बताऊंगा इसको ठीक करने का। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग में चले आना है, ठीक है। किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, आपको फ़ोन के सेटिंग में आना है। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा home screen and lock screen, आपको इस पर क्लिक करना है। ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ढेर सारा सेटिंग देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी सेटिंग के अंदर आपको एक ऑप्शन में लिखने को मिलेगा लॉक home screen layout, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं लॉक home screen layout वाला ऑप्शन दिख रहा है ना। तो ये आपको ऑप्शन को ढूंढ लेना है। अगर नहीं मिले तो बैक आइए एंड यहाँ पे अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर सर्च कीजिएगा home screen layout या फिर जो है लॉक होम स्क्रीन, इस तरीके से यहाँ पर सर्च कीजिएगा तो आपके सामने जो है वो सेटिंग आ जाएगा, ठीक है। देख सकते हैं आ गया। अगर मान लीजिए आपके पास कोई दूसरा कंपनी का फ़ोन है, आपको सेटिंग में वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आपको मैं सबसे आसान तरीका बताता हूँ। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर जो है अपने खाली स्क्रीन पे इस तरीके से लॉन्ग प्रेस कीजिए अपने डिस्प्ले पर एंड नीचे में आपको यहाँ पर सेटिंग वाला बटन मिल जाता है। फिर से आप ध्यान से देख लीजिए, आपको सेटिंग वाला बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर डायरेक्ट आपको लॉक home screen layout का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको ढूंढ लेना है एंड इसको आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं हम किसी भी एप्लीकेशन को बहुत ही आसानी से मूव कर पा रहे हैं, इधर से उधर आप हम यहाँ पर जो है इस तरीके से यहाँ पे मूव कर पा रहे हैं। एंड इस तरीके से आप भी दोस्तों इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।